वेलकम दोस्तों तोड़ा सार ना स्वागाता तोड़ा अपने पसंदिता चैनल पॉस्टे वाइब दे उपर तो अज आप आप एड़ी वीडियो डिसकस कर रहे हैं अपनी पॉलिटी दी सीरीज दे विच वह बेस्ट वह है एमसी क्यों दी वीडियो बेस्ट रॉपिक्स और फाफ तो अवाफ दा कॉंसिटिऊन तो लेट सट़्ाट तपर फिस वीडियो डिटी परस्ट वेडियो डियो सेंगने सामेट अलफ एडियर दैगर आटिक था कॉण करेगी तो कौन करेगा पार्लीमेंट करेगी पार्लीमेंट को एक प्रेंच को एक तिरी लिख़े तो कि अब कौन डिसाइड करेगा पार्लीमेंट उधले पार्लीमेंट डिया वो अपने नॉम्स बनाएगी जा अपने कंडिशन्स रखेगी उस कंडिशन्स बेसे देनामा एरिया इंडिया देनाल जोईन हो जेगा उन्हें इते चीत आंड रखना लिए कि इते स्टेट करके नहीं स्टेट नहीं बन रही अगर यह वाला केस होगा फिर आर्टिकल 3 रिकाल होगा बट आपने कोड़े की है एक न्यू एरिया जो इंडिया देनाल जोईन कर रहे हैं तो कौन करेगा पार्लीमेंट डिसाइड करेगी किस कंडिशन दे उप्राफे एरिया नो जोईन बिल्क रहना आगे और पार्लीमेंट कौन अउथराइज करता है आर्टिकल 2 आउथराइज करता है तो इस कोशन जिदा अंसर है वो अपने कोड़े की है डी अंसर दैट इस पार्लीमेंट एक्स्ट्वेशन विच कुमिशन है मेड़ रेक्मेंडेशन विच फॉर्म्ड दा रेक्मेंडेशन दे बनी है तो इस तो अपने को तेन ओप्षन हो रहा दार कमिशन जे बीपी और साइमन कमिशन वन वन आपाई देख लेने दार कमिशन दा की मीनिक है देखो दिसंबर 1948 गॉर्मेंड ओफ इंडिया ने एक कमिशन क्यों बनाया थी का एच देखो जो अपने कोड़ी किया री ओर्गनेशन दी देमांड होने शुरू होगी सी कि तो लोग की कहन लागे सी कि पाशादेदार तेजी है कि नमी स्टेट मनाई जागे ठीक है जितना दी लेंगिज हो जी अपनी कहन दा तो पंजाब भी बोलता तो पंजाब नर्वना तो गुजराती ने गुजरात ना है न तो इसलिक इसी का गॉर्मेंड ओफ इंडिया ने की है वहने ने कमिशन बठाया कि चेक करो कि जए डिमांड लोग का दिए जाए जान नहीं है तो दार कमिशन दी र आशादे दार्ते को स्टेट नहीं बनने चाहिए और रेकमेंड फिर इननने की किता है कि तो अड़कुले बेस की होना चाहिए दा एड्मिस्टेशन के जिस तरह हो दी एड्मिस्टेशन चाल रही है उसी बेस से दे उपर आपां स्टेट मना लिए एकी दी रेकमेंडेशन लोग कांद वेचे उची ता फिर गुसा हो गया तो कॉंग्रोस ने की किता है फिर नाम किसी का जेवी पी एचे जेडे मेंबर से के उनने नाम दे बेस दी एक कमेटी है जेस्टेंड फर जवारला नहरू वी वलबावाज पटेल एंड पीपर पितामी भी पितामी इसी तर इनने यह की किता है इननने भी रेकमेंडेशन इननने भी किता है चेक ही चीज कीती है कि एडी लेंगवेज यह दाट शुट भी ता बेस फॉर दारी ओने चाहिए जा नहीं होनी चाहिए तो एप्रेल नाइंटीन फॉटी नाइन दे वेच अपनी रिपोर्ट सॉमिट कीती तो इननने भी कलियर कटेश चीज लिए मना करता ज़िए कि पाशा इस चीज़ा अधार नहीं होना चाहिए तो उस वाद की है थर्ड अपनों है साइमेन कमिशन और साइमेन कमिशन की है यह ता स्टेट री और्गनाइशन देना कोई कंसर्ण नहीं है ठीक है उधना नहीं पिर लेटर की देना ला रिलेटर है गौवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट उननी सो उननी जदो यह एक्ट अंग्रेज्जा ने अपने लिए बनाया सी गा उस टाइम तो उनने की कहता सी गा कि अगर किसी कमिशन ने इन्हों इनकोयर करना जाए दी वर्किंग नूँ चेक कर तो सिर्फ दास साल बाद बनेगा दास साल बाद मतलब के अगर एंडिया एक्ट उननी सो उननी इदा इनना को व्रोध होया कि जड़ा अंग्रेज्जा नूँ किया कमिशन बठाना पर इस ती वर्किंग मी चेक करन देली कि जड़ा इनना इता व्रोध हो रहा है अपा कारन की है तो 1908 तक उनने वेट ने गीती हुए उनने गीता दो साल पहले मतलब के 1907 देवेच एक कमिशन बनाया इस कमिशन नाम की सिगा साइमन कमिशन और साइमन कमिशन चेक की करना सिगा के वर्किंग गॉर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 ठीक बने भी है इंडिया दे लोगाल है जह नहीं बने हैं बट इस कमिशन दा की इस कमिशन दा बहुत ज़्यादा विरोध हो यह कारन की सिका है कि वरकिंग देट चेकरन आ रहा सी कहा है जिड़ा कनून इंडिया देले ही बने है पर इस कमिशन देपेच कोई भी इंडियान मेंबर नी जिगा इसे भी अंसर शाक मिशन नेक्स्ट है विच बॉडी डिसाइड दे कंडिशन्स फॉर गेटिंग दा सिटीजन्शिप दी गल करते हैं अपां कि अगर सिटीजन्शिप लेनी है तो कौन डिसाइड करेगा वह अपने कौन डिसाइड करेगा पार्लिमेंट और पार्लिमेंट नों कौन अथोराइज करता है आर्टिकल 11 ठीक है अर्टिकल पांजेतों लेके दास तक जब पांजेतों लेके आठ तक है वह अपनको एक लिम्टेड टाइप दी सिटीजन्शिप दिनदा कहां दा मतलब एक पर्टिकुलर डेट तक सिटीजन्शिप लेए अपने कौन डास दाक है अब इस तो पहले पहले दी करनी है तो वह कौन करेगा उनकिते दिस्टा है वह अर्टिकल पांजेतों लेके दास तक लेकिन अगर इस टेट तो बात दीकल करनी है फिर अपने कौन की बनाया गया आर्टिकल 11 और आटिकल 11 ने ऑथोराइज की नू करता कै कि उन सिटिजेंशिप एक्ट बनाया सिगा है 1955 इस टाइम तो टाइम आपने कोड़े अमेंड उन्दा रहन दा गया जिद्धन दी कंडिशन उद्धन दी अमेंड मेंड मेंटे देचा उन्दी रहन दी है तो अर्टिकल 11 ने ऑथोराइज करता पारलिमेंड नू सिटिजेंशिप देली इस पर्टिकुलर डेट तो बाल क्लिए तो इस दा अंसर की है C is the correct answer next picture of the following has the power to form a new state or to change the borders of the state के अंदा मतलब की है एक नमी स्टेट में रहनी है जहां की है तो चेंज दा बार्टर ऑफ दा स्टेट क्लिए ओ कौन करेगा ओ पारलिमेंटी करेगा new new state अगर तो अड्मिट करनी है ओ अर्टिकल तो दे बिच चाहे जएगा ठीक है अगर बार्टर चेंज करने है इदा मतलब कि या आर्टिकल 3 रिकॉल हुएगा ना वाइफर्गेशन देना new state बना नहीं है फिर ता आर्टिकल 3 ना बनेगी अगर new area इंडिया ने जोइन करो ना फिर आर्टिकल 2 ना बनेगा बट दुन ना देविच डिसीजन कौन लाएगा पारलिमेंट विल टेक ता डिसीजन क्लियर तो जिटा फोर्स क्वेस्टन ना उदा आंसर की है बी बी ता प्रेक्ट आंसर नेक्स्ट की अपने पड़े विच फॉलिंग आर्टिकल डिस्क्राइब इंडिया और बारत किते लिखे हो है तो पज़े तो पहला पढ़े असीगा आर्टिकल वान देविच लिखे हो है तो बिल्कुल स्टैक जा और इजी क्वेस्टन है आर्टि लास्ट के सब तो लास्ट ते केड़ी बनी सीगी इस्टाटिक बेस्ट वाड़ा क्वेस्टन है के तो नूं पता होना चाहिए कड़ी-कड़ी स्टेट कदो कदो बनी है देखो जो स्टेट रियोर्गनेशन एक्ट आया सी का अपने कोड़े एक नमंबर उन्नीसो पंजा न लास्ट मो घंड़े और नागया नागytt ड़ांड अपन enfanrous मी स्टेट बनी सीकी कड़े देविच और कितो बनी सीकी असामता थी है न और फौर्थ मान आपने लोग किया है पंजाब पंजाब तो सारी ने पता कि 1968 यहाट तो मतलब किया सब तो पहले अपने लोग गुट किण पंजाब सब्सक्राइब अंसर है वो अपने को किया है डी इस दा क्रेक्ट अंसर इस स्टेटिक बेस्ट है तो अगर साल याद है तो यह हो जेगा नहीं तो अन्हों रिलेट कर पाऊंगे तो वजिए कर ला अधरवाई तो याद करना पहना है एक स्टेटमेंट बेस्ट क्वेश्चन है ठीक है जो लिए यह तो पहले स्टेटमेंट तो यह नहीं तो पहले स्टेटमेंट तो और गडिल्कुल करेक्ट है कि ऑस्कयान दारकंशन कोआ हो टारकंशन दार कमिशन दर्फ पहले आप उन्हीं दा dw divided डिवंच जीए और तंच उर्ड एड़ेक और पहता हो don रिखकची करने लेटनेंट कालेंस Ak ihr ebit बिल्कुर स्टेट्यमेट कुर्ड़्यरन होना चाहीए इंस्टर व लेंगेृज टीकैा तो सेकर्डर स्टेमेंस एपने मिन्मेटी बनी है KmbHimenti DBP autor नहीं सेके हैं ईंग्यास पहई है नहें चाहिद एदा एंधाई रिडन औन होगत है इन्हों शेद्में टिन्例 तिन्स एडिल्च्वा होई टाम्यास नहीं आपने को ए aussi कुछ कारनें से कहने सेथां next question arrange the following states in a chronological order इनन भी ओई chronological order दे बेच आप आ रेंज करना के बट इस तो पहलना कि यह इस भी static question है कि तो नुब पता होना चाहिए दाग है कि केड़ी state कदो कदो बनी सीगी यह ज़िदी दो आप आपने पता के दो हजार दे बेच आपने पर जाए त्यन स्टेट बनिया शिगी एक चातिस कड़ दूसरी जार खंड और तीसरी आपने को बनी सीगी उत्रा खंड जैडि चातिस सीगी यह पतों MP नूँ आपा वाइफर गेट करके बनाई सीगी ज्यडि जार खंड सी बिहार करके बनाई सेगी और यूत्रा घंड सी यूपी नूँ वाइफरीट करके बनाई सी कदों दियाल कर रहे हैं साल 2000 तो पहले देड़ा साल आ गया वह दो हो जार आ गया गया दूसरा गी और नाचल प्रदेश प्रदेश अपने को किसी यूटी सी की और यूटी तो अपने नमबर यूटी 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 आपना तो मश्मार्य आपना पन्जाव कर दो साल न यूटी में देकिना चाहस में इसी की फरस्ट हैंफ नमंबर खाड़ीग उयूटी जार खांट शीकी अपने को नहीं को हो अपने बनी सी की आ जंद्रह नवंबर दो हजार देवेच और सिक्कम तो आपनों पता ही है सिक्कम तो आपके निवार डिस्कस पहले भी कीता है थीका तो अगरा पर नोलोजी कल ओघर में तो सब्टो पहले अपने कुण के आ गया थे इतंद्रह नमबर जिड़ा है काद है दो हो गी और चाहर खंड जार खांड दागी आपने को यह देज़े तेन, आंसर की है कि चार, दो, एक, तेन, चार, दो, एक, तेन, बीज दा, क्रेक्ट अंसर, ठीक है, स्टैटिक क्वेश्चन है जी कोई नमा, कोई लॉजिक जा कोई कंसेप्ट क्लियर करना लिगाल नहीं है, बिल्कुल इजी है उसवाइड आगे, by which one of the falling constitutional amendments, जीड़ा दिल्ली has become the national capital reason है, दिल्ली आपा एंसर बनाता जीगा, वो किस जीड़ी है कि amendment है, उस दे बेसे बनाता जीगा, पहले ताप एदा, आंसर है, वो आप टिक करिए, कि जी 69th amendment है, इन्हों आपा की बनाता जीगा, दिल्ली आपा चीए आपने कोड़ी है, और कई पर एची question आजान दा, आपने कोड़ी कि केड़ी किड़ी है स्टेट से हीच involved है, किड़ी केड़ी स्टेट साइरिया ले आगया है, हर्याना दा गया, यूपी दा है, नॉइड़ा वगए आपने कोड़ी है, और एक राजस्तान दा भी आपने को के अपने कोड़ी 1991, बहुत इंपोर्टेंट कोष्यन है, यह नता है, अपने कोड़ी आपने कोड़ी स्टेट है कि ऑसलिदे स्टेट ले यहां स्टे इचा है राए ट वी आपने कोड़ी करते स्टेट सिक करेणे खतमकरते। 50 नोइड प्राइम निस्टर शीगा कदूंधी कल कर रहे हैं अपना उनी सो अठार दी ओना इधी सब्तों इंपॉर्टनेटर है कि अगर आप देखे जाएं थोड़ा नीचे ले उने इधी वोटिंग एज है उन्हों पर रेडियूस करता सीगा इकी तों अठारा साल सिक्स्टीफ फर्स्ट अमेंडमेंड ते वेचे डी वोटिंग एजा उन्हों पर रेडियूस करता सीगा इकी तों ठारा साल केड़े साल देवेच हो इसी कि नाइंटीन एटीन नाइन उन्हों देखो इदेच दूसरी काले देच कि वही है कि इसमेंडमेंड दे नाल होया कि है आपनों पता है अपना हने कोई होगे किहिए अलेक्शन कमिशन विए खिझा ऐ ऐख मेंड सी अपनी एकले ँडिया का होने एलेक्शन कमिशन्टे मीशन खिटे है त्री मेंबर बुडिया और पहली वर थ्री महिंचे छिन दीसिंगल मेंप बॉने पहले थी मेंपर बॉडी कदो पनी है म्मक्वित मीशन कुमिशनशन मेंडिया न भी थे Тके क्विशंशनर गेंगे मेंखंब की थे पर उना का दूसरा कि एक लेक्षनर मीशनर गापन को कली एक एक ट्री मैंपर बॉड्डी है लेकिन स्टार्टिंग के विज आपने कोई की सीगी है सिंगल मेंबर बॉड़ी और थ्री याली कदों होई आपने को नाइंटीन एटीन नाइन दे वेच वह ता रीजन की मने है देखो पहले की सिगा एकी साल दिया अगर वोटिंग एज सीगी ता लोग मालों फॉर आपने कोई बॉड़ी एकी सिग और वह तो बाद की है कि उन तो ऊंड़ी बॉड़ी त्री बाद कीता है इस वाद जम्वरी उन्नी सो नब्य देवेचे घमरी उन्नी सो नब्य देवेच एठी त्री फ्री आपऄ। दोब आपा नमिया एड करेती हैं इननों फिर अपालिश करके अपने बनगी है सिंगल मेंबर बाडी बनगी है कि अधिया उनी सो नबब्य दे वेच दबारा फिर आपकी कीता आगे कि 1903 दे वेच की गीता गे इन ऑगें आपकी बनाता है तो 1993 की एक किल एकमिशन को कुल्स या किया इंडिया फिर आपने एनको किल आपने Dziękuję तो Constitution बने आजीगा, आपने के किने सी के schedule 8, तेरा 9th schedule है, वो पहली amendment देना आज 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 आज़ करता है, कि अज़े साल दी कहला है, 19, 1951 दी, इट मीज कि यह विद अपर 1st amendment in 1951, वी आज़े आज़े दा 9th schedule, और 9th schedule तो आज़े है की सी कह, आज़े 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 आज़ अपने होड चीच्छां भी आड़ डिसकस हो रही है नहीं पर अपने टॉपिक ज्यादा ज्यादा रिवाइज हो नहीं इन डिटेज तक बात बिच करने करने हैं पर उस तो डिटेज डिसकस करने तो पहला पहला तो अडिकुल थोड़ा ज़ाओ आइडिया होना चाहिए और सब्सक्राइब करने हैं तो नेक्स क्वेशन करते हैं मैच दा फॉलिंग एंड स्लेक्ट दा क्रेक्ट आंसर पहला किया है एक्कोजिशन ओफ इंडियन सिटीजेंशिप कि अगर सिटीजेंशिप एक्वाइर करनी है तो क्यों में होएगी उदे को अपने को डिफेंट सब्सक्राइब करते हैं उन्हें जो एक मैथड़ी का बाई रिजिस्ट्रेशन लॉस ओफ इंडियन सिटीजेंशिशिप इदे अपने को किन्ने मैथड है तेन मैथड है इदे किन्ने मैथड है पांज मैथड है ठीक है और फंडामेंटल राइट्स आपर डिसक्स करनी है ज दूसरे दा लॉस ओफ इंडियन सिटीजेंशिप दूसरे दा ए और तीसरे दा आपने को किया भी आंसर इस ही इता सिंपल इस इसी का अगर थ्रेटी कर आंग तुछी यह लेक्शित ते आना तेटीं किते होंगे जाते आना सुने होंगी एक्स्टॉस्ट्ट सिक्कमाज बहुत इंपोर्टनेंट है और कोदों दी कल कर रहे हैं पहें 1905 दी कल कर रहे हैं शिक्कम जड़ी सेगी वह अपने 36 अमेंडमेंट देना लाई सेगी अपने कोई जड़ी बहुत है में स्टेट बनी सेगी 1905 देना और बाट उस तो बाज दिया च्या ओप्षिन है ना बीसी और डी जान बुझ के में दिच पाई ने और तिन्यों के ना रहा रहे लेटर यह अपना शडीओल है शडीओल एड इदे विच आपके लिखें ऑफिशल लेंगिजिजिज आपका लेस्ट कीते हो यह नि और टोटल होना आपके ऑफिशल लेंगिजिजिज इनी बाई मतलव की है सब्तो पहला आपा दे इस लुड़ दोसीन है अपने को लेंगिजिजिज आएड कीती है वह अपकीड़ी आड करती है सिंधी दी आड करती है कदों with help of 21st amendment 1908 दे बेच उस्तो बाद की वह जाए गए फिर आपने को next amendment आगी है 71 amendment कदों कीती है 1992 दे बेच और यह जपागी कीती है यह जपा तेन लेंग्विजिस हो रहा है एड करती है केड़ी-केड़ी कॉंकनी दूसरी मनीपूरी और तीसरी नेपाली ठीक है यह कि आप आपने को एकड़ी अमेंड़ी केड़ी अमेंड़ी कीती है 71st amendment कदों होई सीगी 1992 दे बेच उस वाद की है 92nd amendment 92nd amendment आपने को एड़ी हूई है 22 official languages ठीक है तो जड़ी तिन्नों का जड़ी है किया अमेंडमेंट्स कीती है लेटेड है शेडियूल एड देना शेडियूल एड दे विच की है list of official languages टोटल की नहीं ने आपने को ए 22 और 14 तो 22 के में की यह ने भी जड़ी तो 21st, 71nd 92nd amendment 21st, 71nd and 92nd amendment 21st, 71nd 22nd amendment 22nd amendment 21st 2021 बार्थ है ना इतोड़ा जानमी होते हुए है बाई डिसेंट उस वाद गया बाई नेच्ट लाइजेशन बाई रिजेस्ट्रेशन एड़ इंकॉर्पोरेशन आफ दा निव एरिया जा निव टेरेट्री और इदी तोड़ा जाए देख लेना है कि इदी बाई बाई बार्थ यह लगे अगर इड़े गाउफिस अफ दा प्राइजेंट इंडिया देवेच किसे बंदेने जडी सिटिजेंशिप लाई यह बाई बाई बर्थ लाई यह बाई नेच्रलाइजेंट लाई आ तो गिया ओ लिजीबल होएगा फॉर्दा ऑफिस आउफ दाप्राइजेंट बट यूएस से देवेच कहानी कुछ हो रहा है यूएस से देवेच अगर बार्थ तो अनुए सिटिजनशिप मिली है तो अगर बार नेच्रल लाइएशन है इन देट केस की है तो अधिडिये लिजिबिल्टी नहीं बनेगी इनलिजिबल होंगे तुसी कदली फोर तो पोस् से फाइब तो अनुए जिड़े हैं के मैथर हो तो अनुए पाउट ते डिसकस कीते हुए है नेक्स्ट इस अंडर विच आफ द फॉलिंग कंडिशन आदा सिटिजन शिप भी प्रोवाइड इन इंडिया केड़े मैथर वन शुट भी बार्न इन इंडिया यह से पॉसिवल आइधर ऑफ दा हूज पेरेंट्स वाज बॉर्न इन इंडिया है हूज है और नोट लेस देन फाइव एर्स टीक है यह किदी कर रहे है है यह पसारे सारा आर्टिकल आर्टिकल फाइव दिस्क्रिप्शन है इन तिनना दे बिच्छो कोई भी एक कंडिशन आगर मीट हो जा इस दा आंसर की एडी आंसर उसव अंडर आर्टिकल वन इंडियान कॉंस्यूूशन इस डेकलेट आडट बार्ट मीज इंडिया शेल भी यूणियन ऑफ स्टेट्स इंडियाए इंडिया जापा इंडिया इटियूटी था थे इस अगर डूनियूटी नोट इस्कास करूना सेताट अंड यूटी कि दिच होएगा और कि टरेटरी ओफ इंडिया बत यूंआ ऊंसर धी आपनेको लेख वन अंसर वस्वादा स्टेट रिएघनेशन एक 1956 created जदो देखो state reorganization act आया सीगा तो देचे अपने कोले की होया सीगा किने स्टेट्स मनिया सी अपने कोले चौदा स्टेट्स एंट छे यूनियन टेरेटरी इदे विच्छो आपने जीड़ी आएगी एड जोइनिंग है एच्पी एच्पी स्टार्टिंग देविच अपने कोले की सीगी यूनियन टेरेटरी सो एदा अंसर की अपने कोले थर्ड इस दा क्रेक्ट आंसर एक दो चार नों डिस्क करने जरूरत नहीं है फिर्ड इस नों डिस्क आपने जरूरत नों डिस्क आपने जरुआइगा जनवरी उनिसोव पंजात अबाज अगर किस नों सिटीजन्शिब देनी है तन फूविल डिसाइग द रूलेश्ट रूलेश्ट इस दिस्काल टेरेगा पार्लिमेंट लगाएगा यह जी किते लिगी हो यह आपने पुड़े आर्टीकल 11 दे विच लिगी भी है ठीक है थ्रे आर्टीकल अपड़े बदी यह त्रीके ने डिस्कस कीता है और वीडियो जुरूर देखे हो तो उन्हों एकलियर हो जी का फिर तो उन्हों MCQ भी easy लगे है अपना which one of the following is the first state to have been formed on the linguistic basis तो linguistic basis तो उसारे में पता आंद्रा स्टेट बनी सेगी उन्ही सो सॉरी उन्ही सो तरवंज्या देवेच इतने तो बहुत आपने को लोगी बने आजी का फजलाली कमिशन ने की इतना सीका कि लेंग लेंग भी बेसिक ते अपने डिफरेंट स्टेट सोने चाही थिया ने फि आपके में पॉसिबल होएगा वित अलप आफ सिंपल मेज़रीटी सिंपल मेज़रीटी ता मैमीनी की उन्हीं दाग है कि टोटल जिन्हें प्रेजेंट है ना फॉर एक्जांपल तेन सो मेंबर तो उरके सदन दे पे चेड़ाय गया है को प्रेजेंट ने थैनना थैन्ही त फॉर किया हो जो सिंपल मेज़रीटी इंप लिम्न ब्लीमेंट होगी ही एकılar नमी स्टेट बना नहीं है तो लिए अपने खेली चाहिई दिए और बेहां आपी तो वेचे वन आव तो फॉलिंग इस दा क्रेक्ट क्रोन लोजिकल आओडर अब ता अगर तो अनू साल याद है तो आटोमेटिकले इस चीनू लगा लोंगा कर नहीं याद है ता फिर नहीं है तेको नागलेंड का दो बनी सिगी अपने पहला उनीसो त्रेट देवेचे असांतो इरिया लेया सीका अपना पनी पता है इंचावड्या पता ही उनीसो श्याट देवेचे पिन्जाब नो बाइफर केट करके बढ़ी सिगी सीक्कमा आपने को पता ही है, थार्टीसिक्स अमेंडमेंट हो इसीकी 1975 देवेचे और अर्नाचल परदेश्य अपने गर्ड़ की करना के समझ की जाद कर लो इनने ग्रूपिंग कर लो इस पो दो यार देविच अपने को किड़ी किड़ी हों यानि है न है कि 1903 जिन आगा लाइन अपने को कली होई सेगी तो इनन ग्रूपिंग करके याद हो जेगी इनना मुश्किल कम भी नहीं है कुश्चन 19 दा अंसर एं विद वर्ट सब्जेक्ट डू दा आर्टिकल 5211 ऑफ ता कॉंसिट्यूशन डीज फाइब पार्ट टू अफ ता कॉंसिट्यूशन और पार्ट टू देविच अप गल किस दी करते हैं सिटीजन शिप दी कल करते हैं ठीक है जिदे विच की एट लोगे 26 जनवरी उनिस सो पन्याट पहले पहले दी गल कर रही है अगर उस तो बाद लुए है तो उसे बाद लुए कौन करेगा पार्लिमेंट करेगा और पार्लिमेंट कौन ऑफ़राइज करेगा आर्टिकल 11 ऑफ़राइज करेगा एको गलों में वार वार तहां बोली जय उन्हों द्वारा रीकॉल करना गए नेक्स्ट वान इस कंसेटर दा फॉलिंग स्टेटमेंट दा क्रिएशन ऑफ दा निव स्टेट इन इंडिया फ्रॉम एन एक्जिस्टिंग स्टेट इन्वाल्ड दा कंसेंट आफ देखो कि यह अपने को एक बड़ी स्टेट है उन्हों व है और प्रेजिडेंट की यह जे स्टेट नो वाइफर गेट करन जा रहे हैं इदी बाउंडरी दपा चेंज करन जा रहे हैं कट आ रहे हैं जब दा रहे हैं उन्हां तो पुच्छेगी उन्हों इंटीमेट करेगी ठीक है एक विदिन पीरेट अगर हो स्टेट रप्लाई क और अप आपना ना वन नहीं ठीक है ते पार्लीमेट अपना डिसीजन वहे गा तो इटिमीज की यहap न्यूची बनाउनी है एक जिस्टिंग स्टेट तो अपना को की होएगा आटिकल अ अटी आटिकल थी होएगा और अटिकल 3 दे एक जार्टिकल कीता रोल होएगा पार् correct answer of the 21st question so AJC के कुछ question में discuss कीते हैं अपने based on the union and its territories and दूसरा हैगा citizenship so AMC की हो तो तो अज़स्ट एक revision दे लई है एदिच जी अपा कह दी सब कुछ cover हो जेगा सारा कुछ नहीं हो जदा बट एक revision जरूर हो जान दी है क्योंकि अपा वीडियो भी बहुत लंबी नहीं जानी बट फिर भी अगर कोई question रहे जन्दक है अदर्वाइब मेरा था ही एदिच मेन जड़ा है कि मेरी कोशी ही रहेगी कि हार एक टॉपिक आपा ट्रेस करिए बट अगर फिर भी कोश्केप हो गया तो आप एक मिसलेनिस दी वीडियो बनावागी जीदे भी सारे सारे टॉपिक्स आप आइक वारा द्वारा तो फिर डिसकस कर लांगे तो एक यह अपनी तोड़ी जी नेक्स्ट एमसी की हुआ है वह अपनी वीडियो पसांदा आ रही है जांग लेक्चर से पसांदा आ रही है तो लेक्चर लाइक जरूर करें कमेंट जरूर करें अगर पसांदा आ रही है तो लेक्चर शेयर करो लाइक करो और चैनल जरूर सब्सक्राइब करो थैंक यू थैंक यू वेरी मच